पाली सी को 4.5 व्याकरण क्या होती है पाली एक नेच्छल भासा है पक्ती भासा है या संस्काइद भासा में कहें तो प्राकर्टी भासा है पक्ती भोलते हैं पाली भासा के अंदर प्राकर्टी भासा में इसका कोई नाम नहीं पढ़ा क्योंकि प्राकर्टी भासाओं के नाम समय के हिसाब से जगे के हिसाब से और जो समय शासक होते हैं उनके नाम पर पढ़ते जाते हैं उनकी पैचान बनती जाती है इसलिए कोई fix नाम इनको नहीं दिया जाता है ये चालों तरफ जैसे बारिस होती है और अलग-अलग धाराय निकलती है उन सभी धाराओं को गंगा बोलते हैं वैसे ही इन सब को प्राकरती भासाओं के नाम से अलग-अलग बनाया जाता है कौसल पडेस हुआ प्राकरती भासाओं के नाम से भी हो गई और जिसने इसको खोजा उसका नाम इसने पाली दिया पाली मतलब पालने वाली वचनों को तो ये पाली हो गई और आज के समय में इसको हिंदी के नाम से जाना जाता है क्योंकि ये चारो तरफ भारत में बिख्री हुई है इसलिए उसको हिंदी के नाम से बोला जाता है और जो संस्कायित किया गया उसको हम संस्कायित भासा के नाम से जानते हैं अब संस्कारित क्या होती है प्राकर्तिक क्या होती है यह बहुत सिंपल साथ छोटा सा है प्राकर्तिक भासा जितनी ही होती है उनमें दो तरह के सब्द होते हैं एक होते हैं जो बदलते रहते हैं जिनको विभक्ति बोलते हैं बदलते जाते हैं जैसे बुद्ध है बुद्ध या बुद्धेही, बुद्धस्मिंग, तो ये सारे सारे जो नावन के साथ चलते हैं, और कुछ फिक्स सब्द होते हैं, जैसे कदापी है, पी है, यदी है, चै है, ये सारे सब्द हैं, जिसमें मैं और भी, पर, ये सब फिक्स सब्द आते हैं, तो एक फिक्स सब्द होगे ज जो वे होते रहते हैं, बदलते रहते हैं, खर्च होते रहते हैं, उनको वे सब्द बोलते हैं या व्याकरण बोलते हैं, यानि कि उनकी कारक हैं, जो उनको वे करते रहते हैं, बदलते रहते हैं, उसको व्याकरण बोलते हैं, तो कोई भी भासा अपने अंदर सुरू में व्य सब्ध हैं, जो अब अब हैं, वो भी अपने आप बनते हैं, और जो चलन वाले, चलने वाले, बदलने वाले सब्ध हैं, वो भी अपने आप बनते हैं, दुनिया की सारी भासाओं में, तो पाली के साथ भी ऐसा ही हुआ, जो लोग न इसको भासा को पाली को फिक्स किया, mathematics तर तो फिर भासा नेचुरल नहीं रह पाती, प्राकरतिक नहीं रह पाती, वो बदलेगी नहीं, वो एक मैथमेटिक्स के सांचे में ढ़ल गई और वो फिक्स होगी पूरी भासा, उसमें अब अब भी और जो व्या करना है वो भी फिक्स होगी, इसलिए जो बुद्ध बचन है या पाली भासा है, या जो कौसली है, मगदी है, या जो हिंदी भासा है, ये फिक्स भासा नहीं है, ये प्राकरति भासा है और ये बुद्ध से पहले के समय से और बुद्ध के बाद के समय से और आज तक भी लगातार बदलती आ रही है, बदलती रहती है ठीक, ऐसे जैसे जो हिमाले के उपर पानी बरता है या बरफ बरस्ती है उससे जो नदिया निकलती है वो सारी सारी अपना रास्ता अपनी स्थिती समय और वस्तु के साफ से बदलती रहती है इसलिए भासागी बदलती रहती है जहां जाती है उनमें कुछ ना कुछ जुड जाता है कुछ ना कुछ उसमें घट जाता है तो व्याकरण जो होता है वो बताता है कि इसमें क्या व्य हुआ क्या चेंज हुआ क्या इसमें अब जोडार घटाया गया हिंदी का व्याकरण जो आकी डेट में है वो दसल पाली का ही व्याकरण है थोड़ा सरल हो गया है पाली का व्याकर चुखि जिनोंने पाली का अध्धन किया उन्होंने देखा कि इसमें कैसे कैसे क्या सब बदलते हैं उसको व्याकर बोते हैं यानि व्याकर्ण पहले से भासा के अंदर आटोमेटिक अपने आप बनी हुई है सिर्फ मनुस्य ने उसको अध्यन करके अलग किया हुआ है और अब अभी अध्यन करके अलग किया हुए ताकि भासा को समझाने में आसानी रहे है क्योंकि यहां हम अब पाली को थोड़ा सा आगे बताएंगे बहुत सल है क्योंकि हिंदी आप जाते हैं इसलिए कोई दिक्कत नहीं आई आपको तो यहां आपने देखा होगा कि पाली के अंदर जो खास बात है वो यह है कि हर सब्द का जो अंत है उसको कारक अंत बहुते हैं कारक अंत का मतलब है कि इसका जो लाश्ट सब्द है आखिर सब्द है वो कहां जाकर रुखता है यह पाली के अंदर खास बात देखी गई जैसे जो अधिकतर नाम है जिनको मेल बोला जाता है या पुर्स लेंग या पुल्निंग बोला जाता है या मस्कुलर बोला जाता है उनमें लिए देखा गया कि ए ऐसे खतम होते है और इनकी जो प्रकति है वो ए पे खतम होती है यानि कि ए कार अंत है तो यह सारे जो पुल्निंग वाले सब्द है वो A या E यानि कि बड़ी वाली E या U यानि कि ये जो सब्द है ये A, E, U पे जाके खतम होते हैं अधिकतर सब्द ये pulling सब्द है कोई और सब्द भी हो सकता है वो बहुत लेस है बाद में A, E और ये U पर खतम होते हैं U भी इसमें छोटा है और E भी इसमें बड़ी है आप अगर देखेंगे ध्यान से तो जितने भी पुरुसों को यानि जो मेल हैं, मस्कुलर हैं उनको संभुतित करने वाले जितने भी सब्द हैं उनके आखी सब्द में जो आवा जाती है वो आती है A या छोटी E या छोटा U ये सब्द आखिर में मिलेंगे जैसे मिया नाम सुधीर है या बुद्ध है या संग है इसमें बाद में A आता है जो छोटी E है, जैसे मुनी हो गया ये छोटी सब्द E में आते हैं जैसे U हो गया, तो बाद में U से आते हैं, जैसे करू हो गया यह सब्द आते हैं और अगर आप female के सब्द देखेंगे तो वो आ करांथ पर आते हैं यानि उनमें लाश्ट में आ का अक्षर आता है जैसे विमला, कमला, सीता, मीता, गीता, ये जनता, ये जितने सब्द हैं जिनमें बाद में आ आता है वो female के लिए आता है, वो इसतीरी के लिए आता है मीला के लिए आता है वो feminine gender है यानि कि जो संब्दन आता है वो female के लिए आता है तो इसतीरी link के जो सब्द हैं वो जादा है आ, छोटी E, बड़ी E, छोटा O और O जो O से जो बने सब्धें आखिर में वो बहुत कम आते हैं. बहुत छोटे सब्धे, बहुत कम सब्धै हैं. जो A, E और बड़ी E से सब्ध आते हैं वो ज़्यादा हैं महिलाओं के लिए. जैसे आप देखेंगे मालती है, कांती है या क्या बोलता है अनिता है, यह सारे सब जितने इसमें आएगा या ई आएगा बड़ा और छोटी ई भी आता है मंगर उ छोटा और बड़ा बहुत कम आता है एक आता है common gender, common gender का मतब है नपुनसक लिंग हो गया यानि कि जिसका कोई ना female है ना male है जो बीच का gender है उसको नपुनसक लिंग यहां बोला गया है नपुनसक लिंग के सब्द बहुत कम है A, E और O, यानि A, छोटी, E और छोटा O से वो सब्द खतम होते लास्ट में जो नपुनसक लिंग में आते हैं अब basically लिंग क्या होता है लिंग को बात में आज के समय में पुरुस के जन्नांग और इस्त्री के जन्नांग जो जरन करने वाले प्रजरन करने वाले जो उत्पत्ति करने वाले अंग है उन से देखा जाता है basically पाली के अदर लिंग का मतलब है चिन यानि कि जो चिन है जो साइन है जो मार्क है जो निशान है उसको बुला जाता है लिंग यहाँ निशान को लिंग बुला गया है तो लिंग देखा जाता है जैसे प्राद में ये पशित होने लगा पुर्स के लिंग अलग तरह के होते हैं, पहचान के चन अलग तरह के होते हैं, मैला के अलग तरह के पहचान के लिंग होते हैं, तो उन जो खास जो चन थे निसान थे उनी को फिर लिंग करके बोला जाने लगा, तो पुर्स जो आता है वो पाली का सब्द नहीं है, पाली का स होगा और इत्थिलिंग उसी को बोलेंगे जो फीमेल होगी पाली के अंदर एक बचन और दो बचन भी चलते हैं यानि जैसे बुद्धों कहेंगे तो एक बुद्ध होगे और बुद्धा कहेंगे तो बहुत सारे बुद्ध होगे सुधीरों कहेंगे तो एक सुधीर और सुधीरा कहेंगे तो बहुत सारे सुधीर अगर हम कहेंगे मोबाईलो तो एक मोबाईल हो गया और मोबाईला हो गया तो बहुत सारे मोबाईल हो गये हम ये कहेंगे अगर आज की समय में हम ये कहेंगे कि स्कूटरो तो एक स्कूटर हो गया और स्कूटरात का मतलब है बहुत सारे स्कूटर हो गये ये पाली में एक बचन और बहु बचन का तरीका रहा है समय के साथ अगर आप देखेंगे तो पाली भासा बदलते बदलते हिंदी हो गई क्योंकि जो प्राक्यतिक भासा है वो हर दिन हर घंटे बदलती रहती है हर जगह बदलती रहती है ठीक ऐसे जैसे हिमाले से निकली हुई जितनी भी नदियां है उन सब को पाली भासा में गंगा बोते हैं यानि जहां पानी बहरा है लगातार वो गंगा होती है ऐसी जितनी गंगा है वो सब अपने अपने इस्थाथ पे लगातार बदलती रहती है बढ़ती रहती है आगे चलती रहती है रुकती नहीं है भासा भी जो पार करते किया वो ना वो रुकेगी ना वो कभी ठहरेगी वो जहनने की तरह नहीं होती है जील की तरह नहीं होती है क्यों जील का पानी ठहरा हुआ होता है जील जितनी भी है वो तालाब जितने भी है वो संसकायद भासा के होते हैं जिनमें पानी रुका हुआ होता है, उनमें कोई स्कोप नहीं होता आगे बढ़ने का जो भासा विज्ञानिक होते हैं, वो किसी भासा के रहसे से उस पूरे थ्यास को बता सकते हैं जो पूरा थ्यास भासा अपने अंदर बदलाब के साथ समयटी होती है जब हिमाले से चलती है गंगा तो कैसी होती है और जब वो सागर में गिरती है तो कैसी होती है इस पूरे बदला आपको भासा विज्ञानिक अच्छी तरह से जगे के हिसाब से बता सकते हैं कि कौन से सद इसमें जुड़े, कौन से सद इसमें घटे अगर आप पाली पड़ेंगे और पाली का इत्यास जानेंगे पाली के अगर साहिते को खंगा लेंगे तो आप देखेंगे कि उसमें आपको बहुत सारे सब्द नहीं मिलते है उसमें कोई हिंदू, सिक, जैन, मुसल्मान या कोई पार्सी या कोई बौध या ऐसा कोई सब्द नहीं मिलेगा आपको आप उसमें देखेंगे कि उसके अंदर ना प्लास्टिक है, ना उसके अंदर कोई कंप्रूटर है, ना मॉबाइल है, ना कैमरा है ना उसके अंदर कोई ऐसा जो आज की समय में एप्रिस चलता है, ऐसा है ना उसके अंदर कोई ऐसे वड़न है जो आज के कॉलेज और आज के जो जितने भी सिस्टम डबलब किये हुए है मॉडल सिस्टम जिनकों बोलते हैं वो है क्योंकि भासा पुरानी है तो उसी समय का उसमें व्याख्षान होगा पूरी पाली भासा के इनला जो धार्म डिये गए है वो प्रकरती के हैं जानवरों के हैं पानी भैते हूँ के हैं जनीन के आकास के हैं और मनुष्य की वेवार के हैं सारे की सारे वो हैं उसमें आज़ुनिक चीज skipping नहीं है क्योंकि इत्यास बताता है कि जब वो चीज हमाँ है ही नहीं तो वो उसमें सहित्य में आएंगी भी नहीं अगर किसी सहित्य में कोई चीज आती है और उस काले में नहीं है तो वो सहित्य जूटा गोसित हो जाता है जैसे हम ये कहें कि आसिफ 5-6 साल पहले लोहे का एक बहुत बड़ा धनुस था या लोहे का एक बहुत बड़ा तीर था या लोहे का एक बहुत बड़ा तरसूल था तो लोहा तो 5-6 साल पहले था ही नहीं, 4000 साल पहले था ही नहीं, 3000 साल पहले था ही नहीं जब लोहा था ही नहीं तो लोहे का उजार कहां से आया लोहे का वणन कहां से आया और कोई ये कहे कि उस समय जातियां थी और इस जाती ने उस जाती को ऐसा कहा तो ऐसा कोई वणन पाली में मिलता नहीं क्योंकि जातियां बहुत बाद में जाके डबलप हुई है बहुत बाद में जागे विक्षित हुई है वहाँ सिर्फ वन्ड का जिकर मिलता है वन्ड भी वो है जो दो तरह के हैं एक समन है और एक भमन है भमन जो बहार से आए हुए लोग है और समन जो भारत के यहां के लोग है वन्ड का मतलब कलर होता है एक अवर्ण है और एक वर्ण है यानि एक सफेद रंग की लोग है जो बहार से आए अवर्ण और एक सवर्ण है जो सेवर्ण यानि जिन में रंग था वो यहाँ के लोग होगे जब बहार के आए कोई अगर ये कहे कि पालिस साहित्य के अंदर कोई मंदर का, कोई मजजद का, कोई गर्जागर का, कोई गुर्दवारे का, कोई बौध बिहार का, कोई ऐसा जिक्र मिलता है, तो ऐसा जिक्र मिलता है बुद्ध के बाद में जितने भी आराम बने आराम का मतलब होता है वाटी का जहां वो बहुत बिक्चो आराम करते थे जैसे संगाराम जैसे बुद्धाराम जैसे जैत्वनाराम ये आराम का मतलब है आज की समय इनको बिहार बोलते हैं उस समय बिहार सब्द नहीं था बिहार करना का मतला था रहना होता था तो उस समय ये सब्द नहीं है पूरे पाली में तो उसका मतला उस समय ये बिल्लिंग है या ये इस तरह की समुदाय नहीं हुआ करते थे उस समय कोई भी चीज ऐसी नहीं हुआ करते थी जो आज की समय दिखाइदे यह जो लोगों के नाम हैं वो नाम भी एकर नाम होते थे सिंगल थे जमीन के इसाब से, समय के हिसाब से, पिरपोदों के इसाब से य religious के आज वह नाम हिवा करते थे अगर आप तीसी पीडी का नाम उठा के देखेंगे तो तीसी पीडी के नाम भी सिंपल और साधा होते थे उनमें कहीं जात का जिक्र नहीं होता था ये लगबग 60-70 साल से लोगों ने अपनी जातीगत पहचान के नाम पीछे लगाए है लोग लगबग 60-70 साल से बहुत जातीवादी हो गए है अब जात कहने को लोग कहते हैं जात खतम करो मगर हर व्यक्ति अपनी जात को पीछे लेके चलता है अपनी नाम के साथ और इस पर गर भी महसूस करता है तो पाली अगर आप पढ़ेंगे पाली अगर जानेंगे तो आपको पता चलेगा कि जातीए सिस्टम का वाराम हुआ वर्ण कैसे बने क्या व्यापार उस समय होता था लोग उस समय कैसे थे कितने उस समय मजब या धरम थे या बाद में कब डबलब हुए क्या उस समय थी, कैसे पंत बने, लोगों का वहवार कैसा था, कितने समुधाय थे, किस तरह का वहवार था, इसलिए पाली को परते रहे, पाली का धन करते रहे, ये प्राकरतिक पक्ती भासा है, नेचरल भासा है, ये आपको नेचरल लूप से सारी जान गई देती है, पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी है, आप अपने पोर्टल पर, अपने यूटूब पर, अपने फेस्बुक पर, या किसी भी जो भी एप है, उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर, टीम 22 से, या फेस्बुक से, या मेरे पेज से, कहीं से भी कोई भी वीडियो ले सकते हैं, उसको डाउनलोड कर सकते हैं, उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं, या अपनी कमेंटरी कर सकते हैं, उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं, उसका प्रिंट मैटरिल भी बना सकते हैं, उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं, उसक इसा copyright free रहेंगी हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट करकर या इसको लोड करकर या डाउनलोड करकर या इसको टीवी में बच्चों को दिखाकर या किसी को गिफ्ट करकर अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज़ दीजिए, हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज़ देंगे, आप धम की सेवा में साहिक बने, धम आपको खुब लाब लाब देगा, धम आपको लाब देगा, आप धम को लाब द तंगं सरेण गच्छामू तंगं सरेण गच्छामू संगं सरेण गच्छामू तंगं सरेण गच्छामू तंगं सरेण गच्छामू तंगं सरेण गच्छामू पूतियं पी दम्मं सर्णं गच्छामी, पूतियं पी संगं सर्णं गच्छामी, ततियं पी बुद्धं सर्णं गच्छामी, ततियं पी घुतंग सर्मं गच्छामी ततियं पी धम्ममर सर्मं गच्छामी ततियं पी घुतंग सर्मं गच्छामी ततियं पी धुतंग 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 सर्मं गच्छाम